गोहाना में 26 फरवरी को एक सुनार की दुकान में जो लूट हुई थी, उसमें पुलिस को बड़ी कामयाबी हासिल हुई है और उसमें जो है चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया था और उनसे रिमांड लिया गया था। रिमांड अवधि के दौरान पुलिस के द्वारा जो है इक्यानवे ग्राम सोना, सोने और पांच पॉइंट पिचहत्तर ग्राम चांदी के गहने जो है बरामद हुए हैं। एक बड़ी कामयाबी पुलिस को मिली है और स्वर्णकार जो एसोसिएशन है उन्होंने एसपी का भी धन्यवाद किया है और एसपी से हथियार बनवाने के लिए लाइसेंस की भी मांग की है। हम आपको बता दें कि 26 जनवरी फरवरी को गुड्डा रोड स्थित सोहन ज्वेलर्स पर दिन दिहाड़े चार बदमाशों के द्वारा पिस्टल के बल पर जो है लूट की गई थी। लगभग 20 लाख रुपए की लूट की गई थी और हम आपको बदमाशों ने काफी जल्दी गहनता से बरामद की, की गई है पुलिस के द्वारा। और जो है लूट के दौरान सोहन लाल सैनी की दुकान से लगभग 250 ग्राम सोना और चांदी के करीब 8 किलो के गहने लूटे गए थे। प्रतिनिधि मंडल ने एसपी जसनदीप रंधावा से अनुरोध भी किया कि गोहाना के सोनकार की आत्मरक्षा के लिए उनका लाइसेंस जो बनाया जाए ताकि वो अपने हथियार अपने पास रख सके, आगे इस तरह की वारदात को अंजाम ना दिया जा सके। और पुलिस ने बदमाशों को चार दिन के रिमांड पर लिया गया है। इधर पहले गिरफ्तार तीन बदमाशों को पुलिस ने पूछताछ की गई थी। पुलिस ने बदमाशों द्वारा रोहतक और गोहाना के सोनकारों से लूटे गए आभूषण के बारे में गहनता से जांच की गई। सीआईए की टीम ने सोमवार रात तक जो है मुठभेड़ के बाद बदमाश गोहाना के चोपड़ा कॉलोनी निवासी सोनू, आर्य नगर निवासी मोहन उर्फ मोनू, रोहतक के खेड़ी सात के निवासी मोहित और गांव निनाना निवासी मोहित को गिरफ्तार किया गया था। और एक चौथा जो है जो है आरोपी है सोनू, उसको गोली लग गई थी। उसको जो है पुलिस ने भी खानपुर कॉलेज, मेडिकल कॉलेज में जो है उपचाराधीन था और अस्पताल से छुट्टी मिलने के बाद सोनू को पुलिस ने अदालत में पेश किया गया और चार दिन की पुलिस रिमांड पर लिया गया है। बाकी के तीन बदमाश से पहले ही छह दिन की रिमांड पर हैं। बदमाशों के खिलाफ सोनीपत, रोहतक, पानीपत में कई आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। रिमांड अवधि के दौरान बदमाशों से पूछताछ से पुलिस को रोहतक और गोहाना के सुनारों की लूट आभूषणों के बारे में अहम सुराग मिले हैं। और हम आपको बता दें कि गोहाना से पहले उन्होंने रोहतक में भी एक सुनार के लूटने की लूटा लूटा गया था। बदमाशों ने आभूषण कहां छुपाए हैं, पुलिस फिलहाल इस बारे में कुछ नहीं बता पा रही है।
DESHABTAK चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और सभी अपने ग्रुप में भी इसको शेयर करें ताकि हर गोहाना वासी को इस खबर का पता लग सके।